हलो मैं फिर्ड, नमस्तर और प्रारवड सलम मैं इस वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ इस्वीडियो में आईइसमेंत्रीक पाइप। बारे में आइसोमेट्र प्राइब कैसे देखते हैं इसका नौर्थिंग क्या होता है और कैसे टेमपलेट करते हैं और कंस्ट्रक्शन लाइन में बेसिक इंफॉर्मेशन के बारे में बताने वाला हूं जो नए लोग पाइफीटर और फेबरिकेटर काम सीखना चाहते हैं कंस से काम होता है किस तरह से ड्राइंग देखा जाता है यहीं सब बेसिक इंफर्मेशन में आपको इस व्यूडियो में बताने वाला हूँ तो फ्रेंट देख सकते हैं यह प्लांट के अंदर किस तरीका से यह पाइप लाइन लगाया गया है और यहां पर यह जो खड़ा है इसे विसल कहते हैं और इसमें यह सब पाइप लाइन लगाया गया है और किस तरीका से यह सब लगाया गया है देख सकते हैं जैसे यहां पर नीचे में इस तरीका से पाइप जा रहा है यहां भी यह सब पाइप है इसमें भी यह पाइप लगाया है और इस विसल में भी देख स pipe को fabrication किया जा रहा है तो इसको fabrication कैसे किया जाता है drawing के हिसाब से किया जाता है तो यहाँ पर देख सकते हैं यह isometric pipe drawing है इसी के जरी यह plant में काम होता है इसको देखा जाता है किस तरह यह line जा रहा है और कौन से कौन से direction में जा रहा है और क्या क्या fittings लगाना है तो देख सकते हैं यहाँ पर जो fittings जो लगाए गया है यह WNRF flange है और इसके बाद यहाँ pipe है बीच में और यह सब support का बीच में symbol है और इसके बाद यहाँ पर elbow लगा हुआ है और फिर pipe लगा करके off के तरब जा रहा है और यहाँ पर elbow लगाया है और फिर pipe है फिर elbow लगाया गया तो इसमें सिर्फ जादा elbow है देख सकते हैं किस तरीका से तो इसका मैं आपको template बैंड करके दिखाऊंगा और direction भी बताऊंगे किस तरीका से देखा जाता है और यहाँ पर last में आएंगे तो यह यहाँ पर यह T लगाया गया यह T बोल जाता है यानि कि एक pipe को दुसरे pipe के साथ यह जोडा गया है और उसके बाद फिर यहाँ पर elbow है और इसके बाद यहाँ पर एक और T लगाया गया है इसी तरीका से drawing यह सब होता है pipeline में North, South और West, East के हिसाब से यह सब direction दिया रहता है औ यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीका से fabrication किया रहा है यहाँ पर यह फ्लैंच जो लगाया गया इस pipe में यह socket फ्लैंच है यह जो है इसमें pipe इस पर से उस पर निकल जाता है इसमें दोनों side welding होता है देख सकते हैं इस side building किया गया है और यह जो फ्लैंच है इसमें इस तरफ व और इसको fabrication करने के लिए हमें template band करने आना चाहिए direction देखने आना चाहिए यह drawing के हिसाब से इसके उपर मैं बहुत सारा वीडियो बनाया हूँ 100 से ज्यादा वीडियो है आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं template band करने का तरीका isometric drawing देखने का तरीका rolling drawing बहुत सारा वीडियो है आप वो देख करके बहुत सारा सिख सकते हैं काम और मैं आपको footage दिखा रहा हूँ देख सकते ही यह सब किस तरीका से यह सब piping जो लगाया गया है यहाँ पर यह वाल का symbol है यह भी pipe हो गया इस तरीका से यह पर लगा हुआ है यह rolling में लगा हुआ है उसके बद यह off में जा यह सब इसमें क्या क्या fittings है यह सब drawing देखना पड़ता है isometric drawing में symbol देखेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा किस तरीका से fabrication करना है और क्या क्या यहाँ पर fittings लगाना है यह सब जितना भी valve इसमें लगा हुआ है सब drawing में देता है कि यहाँ पर कौन सा कौन सा वाल लगान ओर आप यह जो प्लांड का же है यहाँ ए जो माइटरल ब्रांच यहां पर लगाया गया है और यहाँ सब जान बैंट कैसे औरigare में सब बड़ियो कि सब मीडियो मिल जान का माइटर बैंट कैसे बनाते हैं इसका फर्मुलां क्या है यहसं पर कि यह जी हैं ब्रांच लगा करकर यह इस बर यहां परसुर प्रमुला क्या है यह सब छैनल पर देख देख सकते हैं ब्रहु सब fazla यह सब यहां और अप नेन यहीं सब लुक्त में यहां इस सरी होगा है यहां पर एक branch लगा करके up हो रहा है और इस तरीका से आप drawing देखेंगे drawing में जब आप देखेंगे तो आपको समाज में आ जाएगा कि इस तरीका से देखा जाता है देख सकते हैं इस तरीका से यह सब जितना भी यह सब pipe fitting होता है सब isometric drawing देखकर और उसके जरी यह fabrication किया जाता है और उसके बाद एक-एक spool ला करके इस तरीका से erection किया जाता है और उसमें क्या-क्या fitting है वो सब drawing में दिया हुआ रहता है कि कहां पर क्या-क्या लगाना है कितना dimension रहेगा और कहां-कहां पर valve आ रहा है कौनसा valve आ रहा है वो सब drawing में लिखा हुआ रहता है जैसे कि यहां पर देख सकते हैं यह PSB valve है यह glow valve है यह butterfly valve है यहां पर यह glow valve यह gate valve यहां छोटा सा दिया गया है जो एक इंच का है यहां पर blind flange यहां पर लगा हुआ है यहां एक tank का साथ यह pipe जो है connection हुआ है देख सकते हैं छोटा सा tank है और इसके नीचे फिर line जाएगा जो की grinding मारके छोड़ा गया है यह footage में इस तरीका से यह सब कौन से direction में line जा रहा है उसके लिए हमें isometric pipe drawing देखने आना चाहिए उसके बाद आप fabrication करेंगे और erection करेंगे इसी तरीका से यह सब fabrication होता है यह सब आपको अगर सीखना हो isometric drawing कैसे देखते हैं fabrication कैसे करते हैं template कैसे मोडते हैं rolling का या फिर जैसा भी हो आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं बहुत सारा वीडियो है और इसका मैं link वीडियो के नीचे description में भी डाल के रखा हूँ वहाँ से भी आप जा सकते हैं चलिए मैं आपको इस drawing का एक template bend करके दिखाता हूँ और direction बता रहा हूँ कि इसको कैसे कैसे देखा जाता है और कैसे template bend किया जाता है तो फ्रенд इस तरिका से यहाँ पर देख सकते हैं इस drawing में यहाँ पर नॉर्थ दिया गया है तो फ्रेंड हम यहाँ से direction देखना शुरू करेंगे तो यहाँ से यह लाइन नॉर्थ के तरफ जा रहा है तो इस तरिका से अपने सामने हमचा नॉर्थ मानेंगे और इधर South और इधर West और इधर East मानेंगे तो हमारे सामने North है इस तरीका से हम North के तरफ इसे टेंपलेट ऐसे पकड़ेंगे यह North चला गया और इसके बाद यहाँ पर Elbow लगा करके UP हो रहा है यहाँ पर एक हम Elbow लगाएंगे और UP कर लेंगे इस तरीका से यह लाइन UP के जा रहा है और उसके बाद फिर एक Elbow लगा करके North के तरफ यह लाइन जा रहा है एक और यहाँ पर हम Elbow इस तरीका से बनाएंगे और यह North के तरफ ऐसे बैंड करेंगे इस तरीका से यह North गया और उसके बाद यहाँ पर एक Elbow लगा करके यह लाइन East के तरफ जा रहा है दे के तरफ जा रहा है यहां पर देख सकते हैं इधर नौर्थ है यह नौर्थ इस तरीका से गया यहां पर हम एक और एल्बू बनाएंगे और नौर्थ के तरफ हम बेंड कर लेंगे इस तरीका से देख सकते हैं इसके बाद यहां नौर्थ से एक एल्बू लगा करके यह लाइन up के तरफ जा रहा है तो यहाँ पर एक और हम elbow लगा करके up के तरफ कर लेंगे इस तरीका सी यह up चला गया देख सकते हैं किस तरीका सी यह template मुड़ रहा है ऐसे ही आपको template मुड़ना है और इतना जो यह line है अलग-अलग part में बनता है एक ही में नहीं बनता है कभी भी जैसे कि यहाँ से ले करके यहाँ तक एक spool बन गया और यहाँ से ले करके यहाँ तक spool बन गया और यहाँ से ले करके यहाँ तक एक अलग spool बन गया तो ऐसे बनाये जाता है और यह up होने के बाद उसके बाद यहां से यह line फिर से north के तरफ यहां पर मुड़ रहा है तो यहां पर एक और हम elbow लगा करके north के तरफ मुड़ेंगे और उसके बाद elbow लगा करके यह line up के तरफ मुड़ रहा है तो यहां से एक और elbow लगा करके हम up के तरफ मुड़ेंगे तो फिर देख सकते हैं, यहाँ से यह line off के तरफ गया, और off जाने के बाद यहाँ पर एक T बन रहा है, और T का direction दे रहा है यह एक North के तरफ और एक South के तरफ, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इस तरीका से एक T का डिजाइन में हम बना लेंगे, देख सकते हैं, एक North चला गया और एक ये south के तरफ आ गया और उसके बाद यहाँ पर एक elbow लगा करके ये line east के तरफ मुढ रहा है और यहाँ भी एक T का symbol दिया गया है तो इस तरीका से हम east के तरफ band करेंगे तो फिर देख सकते हैं यहाँ पर जो ये छोटे-छोटे ये सब दिया गया है यहाँ से ये off हुआ और off होने के बाद ये T का direction एक north में है और एक south में गया है यहाँ से ये line off हुआ और एक T का direction north में चला गया और एक south में आया इस तरीका से इसके बाद यहाँ पर will लगा करके यह line east में जा रहा है और यहाँ पर एक t लगाया गे है जिसका एक t का यज़ डिरेक्षण है south में रहेगा इस तरीका से यहाँपे देख सकते हैं यह tea जो लगा हुआ यह south में इसका डिरेक्षण दे रहे है तो इस तरीका से इसका template bend करना है देख सकते हैं ये किस तरीका से मैं bend किया हूँ थोड़ा सा मैं इसको cross में करके आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा पुरा template दिखाई दे देख सकते हैं इस तरफ से भी देख सकते हैं इस तरीका से ये line रहेगा फिर से हम इसका direction देख लेते हैं, दूसरे position पे रखके, यहां से यह line north गया और उसके बाद off हुआ, यहां से देख सकते हैं, यहां से यह line north गया और उसके बाद off हुआ, उसके बाद वापस north में जा रहा है, यहां से यह line north गया, off हुआ, वापस north में जा रहा है, और यहां से इस्ट के तरफ आ रहा है यह से रहेगा यह लाइन ऐसे इस्ट में जा रहा है उसके बाद यह लाइन यहां से फिर वापस नौर्थ में जा रहा है यहां से यह लाइन इस्ट में जा रहा है देख सकते हैं यह लाइन नौर्थ में गया और वापस यह लाइन नौर्थ में जा तो यह लाइन नॉर्थ में जाएगा यहां से यह लाइन नॉर्थ में जाएगा यहां से यह लाइन नॉर्थ में जा रहा है और उसके बाद यहां से यह अप हुआ यहां से यह अप होने के बाद यहां पर एक टी लग रहा है जिसका यह डारेक्शन नॉर्थ में है और एक ड template band किया जाता है और direction दिखा जाता है देख सकते हैं तो इस तरीका से आप एक साथ पूरा template band कर लेंगे और इसको अलग-अलग part by part में fabrication करेंगे यहां पर देख सकते हैं यह cut का निसान मारा गया है यह pipe में शिरिफ आपको एक flange इस तरीका से लगा दिना है और यह elbow पाइप में लगाना है और यह elbow लगाना है और यह elbow लगेगा और यहां पर cut का निसान माज दिया गया है यह field weld रहेगा यहां पर देख सकते हैं यह 10 नमर joint field weld रहेगा और यह joint से ले करके आप यहां कोई भी joint यह जैसे 14 नमर या फिर यह 15 नमर तक आप field weld डख सकते हैं और इसके बाद यहां से ले करके और यह इस joint तक यहां पर ती लगा हुआ है यहां तक एक अलग spool रखेंगे जो spool 5 दिया गया है और यहां से ले करके इतना जो रहेगा यह अलग एक spool रहेगा जो 6 नमर spool नमर यहां पर दिया गया है spool 1,2,3,4,5,6 इस तरीका से अलग अलग part by part में हम इसको fabrication करेंगे और plant में ले जा करके position पर रखेंगे इसको erection करेंगे और वहां पर यह सब joint और fitting किया जाएगा और उसके बाद welding किया जाएगा यहां पर यह जो symbol दे रहा है यह प्लेटफर्म के उपर निकल रहा है जो grating होता है जाली उसके उपर यह निकल रहा है यह जाली का symbol है तो इसी तरीका से यह line देता है और इसमें यहां पर यह जो number सब लिखा गया है यह अगला drawing का number है जिस line में यह connection हो रहा है और यहां पर यह जो easting, northing और elevation लिखा गया है इसी के हिसाब से हमें पहचाना जाता है कि यह line plant के अंदर किस जगा आ रहा है कितने दूरी पर आ रहा है, north से कितना दूरी पर है, east से कितना दूरी पर है हम column से check करते हैं और यह elevation देखते हैं कि कितने उचाई पर है और बाकी line number दिया गया है, continuation number यानि कि कौनसे drawing में connection होगा, कौनसे line में connection होगा सभी जगा का अलग-अलग दिया गया है, रहख सकते हैं यहां का अलग continuation number रहेगा और यह T वाला joint है यह अलग-अलग दिया गया यह यह वाला और यह वाला इरेक्षन करने से पहले fabrication करना पड़ता है, कैसे fabrication करना है, कैसे drawing देखना है, इसके उपर आप हमारे चैनल पर बहुत सारा वीडियो है, देख सकते हैं, कैसे drawing देखते हैं, क्या-क्या fittings होता है, क्या-क्या material होता है, वो सब का नाम आप जान सकते हैं, कोई भी एक नया helper, fitter य और अपने friends के साथ share करें, और नीचे इस तरीका का rate button होका, उसे आप दबा लीजिए, subscribe कर लेजिए, ताकि आगे आने वाला वीडियो आपको मिलता रहे,